आई प्लस टीवी, बेहतर ज़िंदगी के लिए।
कारोबार में हम रिश्तों का ख्याल नहीं करते मियाँ। तुम चाहे अपना घर बेचो, खुद को बेचो, हमें इससे कोई मतलब नहीं। हमें तो सिर्फ़ अपना पैसा चाहिए, बस।
अब इसके सिवा कोई रास्ता नहीं।
अब आपके सामने दो ही रास्ते हैं, या बैंक का लोन अदा करो या फैक्ट्री नीलाम करवाओ।
पापा स्कूल की फ़ीस जमा ना हुई तो मेरा नाम कट जाएगा।
तुम चाहे अपना घर बेचो, खुद को बेचो।
या बैंक का लोन अदा करो या फैक्ट्री नीलाम करवाओ। या बैंक का लोन अदा करो या फैक्ट्री नीलाम बैंक का लोन अदा करो या फैक्ट्री नीलाम करवाओ।
तुम चाहे अपना घर बेचो, खुद को बेचो। तुम चाहे अपना घर बेचो, बस।
मेरी मुसीबतों का बस यही छुटकारा है।
खुदकुशी मुसीबतों से छुटकारा नहीं, बल्कि बहुत बड़ी मुश्किलों की शुरुआत है, क्योंकि मरने के बाद तो असल ज़िंदगी शुरू होती है। अल्लाह ने अपने आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए सारे इंसानों को बता दिया, मन कतल नफ्सहु बिशैइन उज़िब बिही फ़ी नारी जहन्नम। जो शख्स किसी चीज़ से अपना कत्ल करता है, उसे उसी चीज़ से जहन्नम की आग में सज़ा दी जाएगी। ज़िंदगी तो अल्लाह की नेमत है, अल्लाह की नेमत को नहीं ठुकराना चाहिए। ज़िंदगी अल्लाह की एक अमानत है। क्या हम अमानत में ख़यानत करेंगे? हकीकत तो ये है, ऊपर वाले की मर्ज़ी से जो कुछ भी एक इंसान के साथ होता है अच्छा ही होता है। वो जानता है कैसे, हम नहीं जानते। मुश्किलों से तो गुनाह माफ होते हैं। अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और याद रखिए, अल्लाह ने कुरान में वादा किया है, इन्ना माल उसरी उसरा, यकीनन हर मुश्किल के साथ आसानी है। जिस अल्लाह ने मुश्किल दी, आसानी भी देगा। हमें अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए।
पापा पापा पापा, क्या हुआ पापा?
बेटा।
एजाज तो बच गया, लेकिन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक हर दो सेकंड में एक इंसान खुदकुशी करने की कोशिश करता है। क्या हम उन्हें बचाने की कोशिश कर सकते हैं? एक साल बाद।
एजाज भाई, अस्सलाम वालेकुम एजाज भाई।
वालेकुम सलाम कासिम भाई, कैसे हो?
जी मैं ठीक हूँ एजाज भाई।
भाई इतनी उदासी की वजह?
वो क्या है एजाज भाई, वो
हाँ बोलो कासिम भाई, सब खैरियत तो है ना?
जी खैरियत है। वो मुझे कुछ पैसों की बहुत सख्त ज़रूरत है, अगर उधार मिल जाए तो।
बताओ। कैसी बातें कर रहे हो, इतनी सी बात के लिए इतना परेशान हो रहे हो? भाई बुरे वक्त में अपने ही काम आते हैं। चलो आओ अंदर आओ।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आपको ये इस्लामिक शॉर्ट फिल्म पसंद आई होगी। अल्हम्दुलिल्लाह आई प्लस टीवी ने ये और ऐसी कई Islamic films, documentaries, public programs, खुसूसी सवाल और जवाब के प्रोग्राम्स, इस्लामिक लेक्चर्स, बच्चों के खुसूसी प्रोग्राम्स, बहनों के लिए ख़ास प्रोग्राम्स, समाजी मसाइल पर प्रोग्राम्स और बहुत कुछ बनाया है।